मध्य प्रदेश में हुए विधान सभा चुनावों के मतदान के बाद अब बीजेपी और कॉंग्रेस का विशेश फोकस रिजिट पर हो गया है। ऐसा माना जा रहा है कि प्रदेश दोनों ही दल रिजिट वाले दिन के लिए तयारियों में जुटे हुए है। हो सकती है। इसमें उन्हें 3 दिसंबर को मतगणना के दौरान EVN से जुड़ी किसी भी गड़बडी को किस तरह से रोका जाएं। इस बारे में बताया जाएगा। इसमें 26 तारीक को ट्रेनिंग सेशन रखा गया है। इसके लिए उन्हें भोपाल बुलाया गया है। इस ट्रेनिंग कैंप में सभी प्रत्याशियों और काउंटिंग एजेंस को मतगणना से संबंधित जानकारी और ट्रेनिंग दी जाएगी। उन्हें पोस्टल बैलिट वोट को लेकर भी बताया जाएगा कि किस तरह से इनकी गिंती पर नजर बनाये रखनी है। जानकारों की माने तो काउंटिंग वाले दिन कॉंग्रेस किसी चूप के मूर में नहीं है। इसके लिए कॉंग्रेस EVM के हर राउंड का प्रमान पत्र लेने का निर्नय लिया है। EVM की गणना कई राउंड में होती है। इसके लिए प्रत्याशी और एजेंट्स को ट्रेनिंग भी दी जाएगी।